बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, बोलो श्री पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। आप सब सुंदर साथ जी के धाम हृदय में विराजित सुशोभित प्राण पिया प्राण प्रियतम प्राण धन आपके नूरी कोमल चरणारविंद में कोटान कोट प्रणाम जी। डे 157, एक सौ सत्तावनवा दिन श्री बीतक साहेब चर्चा सुंदर साथ जी सेवेंथ ऑफ जुलाई से शुरू हुई, आज 157th डे उसका आ चुका है, यानी कि एक साल पूरा होने को ही है, बहुत कम समय बचा है। श्री बीतक साहेब चर्चा, मांगो अलौकिक इनसे तुमको दे ईमान। इनसे लौकिक मत मांगो, इनसे कुछ अलौकिक मांग लो यदि मांग सकते हो। हमारे लिए सिखापन है। ये कौन से सुंदर साथ का प्रसंग आता है और इसमें हम सब सुंदर साथ समाये हुए हैं कि इनसे लौकिक नहीं कुछ अलौकिक मांग लिया जाए हमारे श्री जी से, हमारे Prannath जी से। Shri Prannath ji Vani. और कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कर ही लीजिए। सुंदर साथ जी रोज कह रहे हैं हमारे थंबनेल बनाने वाले प्यारे सुंदर साथ, ये देखिए कहते हैं कुछ अलौकिक दिल में इच्छा रख लो, और ये जो हाथ जुड़े हुए हैं ना उन पर ये अलौकिकता दिखाने की कोशिश की गई कि हमारे जुड़े हुए हाथों में हमेशा अलौकिक मांग हो तो बहुत अच्छा हो, हमारे दिल में भी अलौकिक मांग हो तो बहुत अच्छा, तभी ईमान सुंदर साथ जी उसी से दृढ़ होता है और दृढ़ ईमान से ही ऐसी इच्छाएं मांगी जाती हैं। अति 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 सुंदर सेवा, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम हमारे गुप्त सुंदर साथ जी। बहुत प्यारी सेवा, खींचते हुए ये जो थंबनेल्स है ना, रोज कोई ना कोई संदेश देकर जाते हैं पिया जी की वाणी के माध्यम से। प्रणाम जी। पता नहीं कितना समय रोज लगाते होंगे हमारे प्यारे सुंदर साथ इनको बनाने में। आइए सुंदर साथ जी अब चलते हैं, अनीता सहगल दीदी अति सुंदर वाणी गायन लेकर आए हैं। प्रणाम जी दीदी, प्रणाम जी। जी आप शुरू कर सकते हैं।
बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, श्री सदगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम। आवाज आ रही है दीदी?
हाँ जी, बहुत मीठी आ रही।
प्रेम दिखाओ तुमको साथ जी। जीत अपना मूल वतन। प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी। जीत अपना मूल वतन। प्रेम धनी को अंग है, प्रेम धनी को अंग है, कहूँ पाइए ना या बिन। प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी। शुक व्यास कहे भागवत में, प्रेम न त्रिगुण पा। शुक व्यास कहे भागवत में, प्रेम न त्रिगुण पा। प्रेम बसत ब्रह्म सृष्टि में, प्रेम बसत ब्रह्म सृष्टि में, जो खेल स्वरूप ब्रजरा। प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी, जीत अपना मूल वतन। तो नवदा से न्यारा कया, चौदह भवन में नाही। तो कर नवदा से न्यारा कया, चौदह भवन में नाही। सो प्रेम कहाँ से पाइए, सो प्रेम कहाँ से पाइए, जो रहत गोपिया माहे। प्रेम दिखाऊं तुम को साथ जी, जीत अपना मूल वतन। क्यों ना होए प्रेम इनको, जाको धनी निरिखत नैन भर। क्यों ना होए प्रेम इनको जाको धनी निरखत नैन भर। आठों याम अंग उनके, आठों याम अंग उनके, उलसत उमंग कर। प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी, जीत अपना मूल वतन। क्यों न होए प्रेम इनको जो पियू की निरखे बंकी पाग। क्यों न हुए प्रेम इनको जो पियू की निरखे बंकी पाग। निश दिन नजर ना छूट ही, निश दिन नजर ना छूट ही, पीयू सो करे रंग राग। प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी, जीत अपना मूल वतन। श्री Mohammad कहे महबूब जी, अब दीजे पट उड़ाए। श्री Mohammad कहे महबूब जी, अब दीजे पट उड़ाए। नैना खोल के अंक भर, नैना खोल के अंक भर, लीजे कंठ लगाए। प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी, जीत अपना मूल वतन। प्रेम धनी को अंग है, प्रेम धनी को अंग है, कहूँ पाए ना या बिन।
प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी, प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, सदगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, आपके चरणों में कोटान कोट प्रणाम जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। अनीता दीदी बहुत मीठा गाते हैं आप, अति अति सुंदर। और वो भी प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी, इससे यदि सुबह की शुरुआत हो, सुंदर साथ जी प्रेम ही तो दिखाने आए हैं यहाँ पर। इश्क रब्द किया ही इसीलिए कि प्रेम के प्याले हमको भर भर के उन्होंने पिलाने थे और मारिफत की पूरी पहचान करानी थी। अति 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 सुंदर अनीता दीदी, आप आते रहा करें और ऐसे मीठे कंठ से श्री मुखवाणी सुनाते रहा करें। प्रणाम जी, प्रणाम जी, बहुत
आप ही होगा, आप बुलाते रहेंगे और आपके वजह से ही हम लोग आगे <laughs> करते हैं, नहीं तो कोई हिम्मत नहीं है। Rajji अपने आप ही उकसा देते हैं और मेरा Rajji अपने आप लेकर आएंगे आप।
जी बिल्कुल। प्रणाम जी, प्रणाम जी, प्रणाम जी। आइए सुंदर साथ जी, अब चलते हैं हमारी श्री बीतक साहब के अति सुंदर, आपको याद है ना कौन सा प्रसंग चल रहा था? लक्ष्मण जी का नाम आया था जो कबीला लेके चले हैं। एक लालदास जी थे, लक्ष्मण दास जी, एक ये आए हैं, इनका भारी पड़ गई है मुश्किलें, भारी पड़ गई, तो अहमदाबाद में ही सेटल होने की सोच रहे हैं, वहां पे थे सुंदर साथ जी। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे, भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो ए। श्री महामती कहिए साथ जी, भया चर्चा का वक़्त, अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे तखत, लाल आगे आए बैठे इन तखत। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। तो लक्ष्मण कबीला लेके उन 500 सुंदर साथ में से कुछ सुंदर साथ के नाम गिने जा रहे हैं जो सूरत से श्री जी के साथ चले हैं। चले सूरत से जरूर है, पर वो अलग अलग शहरों से आए हैं। कबीला भारी भया, कहीं रहने की बात बोले यहीं रह जाते हैं, पर बाद में रियलाइज होता है।
आज अगर हम भी बंद रहे हैं इन्हीं कारणों से कि हमें समय नहीं मिल पा रहा, हमारी भी माया की मुश्किलें भारी होती जा रही हैं, पर बाद में पछताना पड़ेगा, आना तो पड़ेगा सुंदर साथ जी, कभी तो समय निकालना पड़ेगा, तो आज ही क्यों नहीं। आप ये, मैं एक बार बैठी हुई थी, सोच रही थी समय नहीं निकल पाता Rajji, क्या किया जाए, तो एक ही ख्याल दिल में आया, धनी कहते कभी तो निकालना पड़ेगा, जो भी जन्म में जब भी लिखा हुआ होगा सुंदर साथ जी, आज इतने जन्मों के बाद समय निकलना शुरू हुआ तो कोई ना कोई क्षण तो ऐसा आएगा जब इस समय को निकालना पड़ेगा माया में से। और कल क्यों, फिर आज क्यों नहीं, अगर ये करना ही है तो कभी तो माया को पीठ देनी पड़ेगी, तभी पिया की तरफ मुख हो सकता है। तो वाई टू डीले, कल करे सो आज कर। माया के कामों के लिए तो हमें बहुत पता होती हैं ये बातें, तो Rajji के लिए ये बातें क्यों नहीं पता होती कि कल तो करना ही पड़ेगा। धनी को पा नहीं सकते उसके बिना, पॉसिबल नहीं है सुंदर साथ जी। प्रेम की हँसी के वो पल इकट्ठे करने के लिए माया को पीठ देनी आवश्यक है, बहुत जरूरी है, प्री रिक्विजिट है, उसके बिना नहीं पाया जा सकता। तो why tomorrow, why not today, आज ही क्यों नहीं। तिस वास्ते रहिया, ये हमारे लिए एग्जाम्पल आई है सुंदर साथ जी। कबीले की मुश्किलें भारी पड़ गई, पर कम से कम चले तो सही वो घर से। जो चलता है शाबाश है उसको, बीच में रुका पर तिस वास्ते रह्या बीच में, बीच में रुक गए। माया के सुखों की चाहत ने, माया के सुख काज, माया के सुखों की चाहत ने उनको रोक लिया बीच में, उम्र खोई तिन में। ये लक्ष्मण भाई के लिए नहीं लिखा गया सुंदर साथ जी, उनके लिए तो एक सुंदर साथ थे, उनके लिए एक चौपाई लिख दी गई, हो गया, पर ये हम सब के लिए लिखा गया है। लालदास जी के थ्रू महामती जी ने पिरोया है इसको कि सारे सुंदर साथ सावचेत हो जाना, ये चौपाई पढ़ के। जो जो हम बीच में रुक जाते हैं, पिया की ओर जाते हैं, फिर माया खींच कर ले जाती है, फिर गैप हो जाता है, फिर हम वहीं के वहीं पहुँच जाते हैं जहाँ से हमने शुरू किया था। क्या करें, व्यस्तता बहुत ज्यादा है ना, माया क्योंकि खींच कर ले जाती है। क्यों खींच कर ले जाती है? हम में बल नहीं है, इसका मतलब माया का बल ज्यादा है। जब हम में उससे ज्यादा बल आ जाएगा, एक्टिवेट करना पड़ेगा बल का। तो सुंदर साजी अंबार लगा हुआ है हमारे अंदर, जिसके अंदर स्वयं पिया विराजित हो, धनी की बैठक अंदर हो, उसमें बल की कभी कमी हो सकती है? एक्टिवेशन नहीं है उसकी, पड़ा हुआ है बस अंदर।
तो उसको एक्टिवेट कीजिए ब्रह्मवाणी से, रोज उस बल में प्राण फूंक दीजिए सुंदर साथ जी। ब्रह्मवाणी से जुड़ के ये हो सकता है, चितवन करके उस बल में प्राण फूंके जा सकते हैं। रोज याद कर लीजिए कि मेरे अंदर कितना बल है, मेरे अंदर स्वयं अक्षरातीत विराजते हैं। कहते हैं ये हमारे बारे में, तिस वास्ते रहा बीच में माया के सुख काज, माया की सुख सुविधाएं इकट्ठी करने में, सबकी सेवा करने में सुंदर साथ जी कीजिए, कोई मना नहीं कर रहा। अपने कार्य भी कीजिए, छोड़ने नहीं है। अपनी जॉब, अपने बिजनेस, अपने घर के कार्य पूरी मुस्तैदी से, फुर्ती से कीजिए सुंदर साथ जी। माया के सुख काज पर माया को दिल मत दीजिए, माया को धनी की तरफ से मोड़ने मत दीजिए। यदि आप मुड़ते हैं और फिर से वो ले जाती है बहा के, तो ये ठीक नहीं है सुंदर साथ जी। दिल पिया को देना पड़ेगा। उम्र खोई तिन में, हम भी खोकर आए हैं। ये लक्ष्मण जी पे उंगली नहीं उठानी है कभी भी, जो हम आज तक उठाते आए हैं। बीतक साहब में महावजी भाई को थप्पड़ पड़ गया था, जयराम भाई बर्तन कूटते रहते थे, ये ऐसा करते रहते थे, वो हम क्या कर रहे हैं सुंदर साथ जी? वो जयराम भाई जो बर्तन कांसा कूटता था मेरे अंदर बैठा हुआ है, वो तो ट्रांसफॉर्म हो गए, पर मेरे अंदर का ट्रांसफॉर्म नहीं हो रहा अभी तक। वो महावजी भाई जिनके गाल पे प्यार सा चांटा, प्यार की चपत उन्होंने लगाई थी, मेरे अंदर पहले बैठा हुआ है। जरा सी कोई वचन कह क्या दे, घर बैठ जाते हैं हम उनसे। वो तो फिर अगले दिन माफी मांगने चले गए थे, श्री जी के मंदिर के कमरे के बाहर ही बैठ गए थे। हम तो जाते भी नहीं, अहंकार के मारे घर ही बैठे रहते हैं। वो तो ट्रांसफॉर्म हो गए, ए ना डगा इन समय तक आ गए, हम नहीं आ पाए अभी तक। तो उंगलियां कभी नहीं उठानी सुंदर साथ के ऊपर। वो सुंदर साथ उस समय नाम थे, आज भी महावजी भाई हमारे पास हैं, आज भी वो जयराम कंसारा हैं जो ट्रांसफॉर्म हो चुके हैं। आज भी हमारे पास चिंतामणि नाम अलग होंगे सुंदर साथ जी, पर आज भी चिंतामणि जी हमारे पास हैं, नाम कोई डिफरेंट है बस तन का, वैसे ही लक्षण उनमें पाए जाते हैं, but they have been transformed, वो ट्रांसफॉर्म हो गए, हम वैसे के वैसे ही बैठे हैं आज तक। तो उंगलियां नहीं उठानी सुंदर साथ जी, उठानी है तो स्वयं पे उठानी है कि मेरी रहनी, बीतक साहब पुकार पुकार के जो कह रही हैं कि ऐसी रहनी हमारी होनी चाहिए, क्या 22 बार 50 बार बीतक सुन के एक सुंदर साथ की रहनी भी हमने अपने अंदर उतारी या नहीं उतारी, that is important. ज्ञान इकट्ठा कर करके कर करके उसको प्रैक्टिकल में नहीं लेके आए तो क्या करेंगे सुंदर साथ जी? ट्रांसफॉर्मेशन तो हुई ही नहीं, केवल सुनते ही रह गए। धन्य है ये सुंदर साथ जो सुन सुन कर बदलते चले गए, बदलते चले गए और उन्होंने अपना जीवन सार्थक कर लिया। माया के सुख काज ये रहे जरूर, उम्र खोई तिन में फिर सुरत करी श्री राज, जीवन के अंतिम समय में उन्होंने Rajji के चरणों की तरफ अपने मन को लगाया। हम ये कब की बात है सुंदर साथ जी? श्री जी के समय की बात है ये। और हम तो कितने जन्म खो के आ गए, जीवन के अंतिम कितने समय आए हमारे जीवन के अंतिम, हर एक तन में जीवन का अंतिम समय आया होगा, पर हमने Rajji के चरणों की ओर ध्यान नहीं किया, तभी तो आज यहाँ बैठे हैं हम सुंदर साथ। तो हमसे तो बहुत बेहतर लक्ष्मण भाई कि अंतिम समय में तो आ गए वो धनी जी के चरणों में। हर सुंदर साथ का गुण ढूँढने की नजर रखिए सुंदर साथ जी, तब तो एक्टिवेशन अंदर हो रहा है। अगर अवगुण ही ढूंढते जा रहे हैं ना सब में, तो अपने अंदर झांक के देखेंगे कि हम क्या एक्टिवेट कर रहे हैं अपने अंदर। नेगेटिविटी को फीड तो नहीं कर रहे ना रोज। जिस घोड़े को नेगेटिव पॉजिटिव जिसको ज्यादा फीड देंगे वो, वो हेल्दी होता चला जाएगा, उसकी हेल्थ बहुत अच्छी होती जाएगी, और दूसरा बेचारा कमजोर हो हो के मर जाएगा एक दिन। पॉजिटिविटी को फीड नहीं देंगे, मर जाएगी अंदर से, एक दिन आवाज आनी भी बंद हो जाएगी। सुंदर साथ जी, क्या होती है पॉजिटिविटी की फीड? होता क्या है ये? रोज ब्रह्मवाणी का श्रवण करना, रोज मंथन करना, रोज चितवन में बैठना। इससे बड़ी पॉजिटिविटी इस ब्रह्मांड में कभी हुई है या कभी हो सकती है? आज तक जो वाणी यहाँ नहीं आई, श्री बीतक साहब यहाँ पर नहीं पाई गई, चर्चनी चितवनी जो यहाँ पर नहीं आई, उनकी फीड से ज्यादा पॉजिटिव होता क्या है? सकारात्मकता इनसे ज्यादा कहाँ हो सकती है सुंदर साथ जी। तो हम भी अपनी सारी उम्र परिवार में ही बिता दी, दिल दिया हुआ है परिवार को। उस समय तो सुंदर साथ जी श्री जी सामने थे, पाँचों शक्तियों सहित साक्षात Prannath जी सामने थे। तब तो ये कहा गया जो जो उनके साथ चला उन्होंने माया छोड़ दी। आज तो ये भी नहीं कहते हमारे सतगुरु कि आओ घर छोड़ के आ जाओ मेरे पास, बड़ा आसान कर दिया है। लास्ट बैच बेचारा कब से फेल होता आ रहा है, कितने तनों में फेल होता आया। लास्ट हमारे अंतिम समय रहा, अंतिम श्वास रहे हर तन में, हम तब भी Rajji की ओर नहीं मुड़े। कहते बहुत आसान कर दो इनके लिए, ये नहीं कर पाएँगे, इनके लिए बहुत इजी कर दो, क्योंकि इस बार इनको लंघाना है, इनको पार लेकर जाना है। अब, अब और यहाँ वेट नहीं करनी। सुंदर साथ जी बहुत इजी करते जा रहे हैं सारा कुछ, साथ में चलने की जरूरत नहीं, घर परिवार छोड़ने की जरूरत नहीं, कहीं तप करने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं। घर बैठे अपने परिवार में उन्हीं की सेवा करते हुए, ये गोपियों ने किया था सुंदर साथ जी। ये जागनी वाले जो सुंदर साथ रहे, जागनी ब्रह्मांड के सुंदर साथ ने तो बहुत कुछ करके दिखा दिया। सामने उनके श्री जी हैं, सुंदर साथ जी इतनी तपस्याएं उन्होंने करके दिखा दी, इतना तप, इतनी कसनी, इतनी रहनी करके दिखा दी कि उन्होंने तो गोपियों को भी पीछे छोड़ दिया सुंदर साथ जी। क्यों? क्योंकि जागनी की लीला है ये, इसकी गरिमा बहुत ज्यादा है। पहचान कर उन्होंने श्री जी को, तब हमने Krishna जी को इतने प्यारे मनमोहक स्वरूप में पिया जी आए थे, हमने पर पहचान नहीं की थी। प्रेम बहुत था पर पता नहीं था क्यों प्रेम करते, ये लगते क्या है हमारे अखंड पति हैं, ये नहीं पता था सुंदर साथ जी। आज इन सुंदर साथ ने अखंड पति पहचान कर जो सेवा की, जो रहनी में आए, जो कसनी की, तो ये तो लांघ गए सुंदर साथ जी, बहुत आगे लंघ गए, क्योंकि पहचान कर, वाणी से पहचान कर, श्री जी के मुख से निकली हुई वाणी से पहचान कर उनकी सेवा कर रहे हैं, रहनी कर रहे हैं, और परिवार को छोड़ छोड़ के और कुछ कबीलों को ले ले के निकलते जा रहे हैं उनके साथ। कुछ नहीं देखा सुंदर साथ जी उन्होंने, आगे क्या होगा, क्या फ्यूचर सोचा होगा सुंदर साथ जी उन्होंने। आज हम अच्छे भले घरों में बैठे हैं, अच्छा भला हर सुंदर साथ अपने घर में रोटी खा रहा है, छत है तकरीबन तकरीबन सबके पास कपड़े हैं पहनने को। फ्यूचर की चिंता कितनी है फिर भी कि पता नहीं बच्चों का क्या होगा, उनके तो यहाँ पढ़ने चले गए, हमारे पता नहीं क्यों ऐसे रह जाते हैं, हमारे घर में इतनी सुविधाएं पता नहीं। उन्होंने इन सुंदर साथ ने फ्यूचर नहीं सोचा होगा सुंदर साथ जी, हमारा बनेगा क्या, कभी रोटी मिलेगी, कभी खाना मिलेगा, रास्ते में श्री जी के साथ चलेंगे तो श्री जी जैसा जीवन जीना पड़ेगा, कभी नंगे पैर चलना पड़ेगा। इतनी सारी सुंदर साथ जी, हम तो धूप शीत वर्षा गर्मी से ही बाहर नहीं निकलते, जंगली जानवर भी आया करते होंगे, जंगलों से भी निकले होंगे, रेत से निकले होंगे, जंगलों से निकले होंगे, कितना डर होगा, डाकू चोर कितना कुछ होता है सुंदर साथ जी। इनके बारे में तो हम कभी सोचते भी नहीं, बस इधर से इधर गए श्री जी, कैसे पहुँचे होंगे वहाँ। रास्ते में जिन मुश्किलों का वर्णन भी नहीं किया गया, क्या उनका एक एहसास सुंदर साथ के दिल में कभी डर लगा होगा कि अगर यहाँ से शेर निकल आए, अगर इस जंगल में रात हो गई है, पेड़ के नीचे ही ठहरना है, यहाँ कोई घर नहीं है, क्या यहाँ से कोई निकल आए तो हमारा क्या बनेगा? फ्यूचर क्या प्रेजेंट मोमेंट पे अगर चल रहे हो वो क्या होगा सुंदर साथ जी? कभी नहीं सोचते होंगे, क्योंकि ईमान बहुत पक्का था। श्री जी के रहते हुए हमारे पास वो हमारा Prannath खड़ा है, पूरी पूरी कायनात का, पूरे ब्रह्मांडों का सुंदर साथ जी जो स्वामी है, जिसके सत अंग के इशारे से करोड़ों ब्रह्मांड बन जाते हैं, वो हमारे सामने हो। अगर ऐसी पहचान की है तो, अगर उनको ऐसे ही ले रखा है कि महापुरुष हैं, संत हैं, फिर तो सुंदर साथ जी नहीं हो सकता। ऐसी पहचान, ऐसा ईमान होना अंदर जरूरी है। अगर वो कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते? हम भी तो इस माया के जंगल में ही खड़े हैं। सुंदर साथ जी, हमें ईमान क्यों नहीं है कि हर पल हर घड़ी मेरा पिया एक टांग पे खड़ा है मेरे लिए, दौड़ने को तैयार खड़े हैं। सुंदर साथ जी, आपने कभी देखा है जब रेस शुरू होने वाली होती है ऐसे झुक के खड़े होते हैं कि उधर सीटी बजी और दौड़ पड़ते हैं। पिया ऐसे बिल्कुल खड़े, तो याद तो करके देख मुझे, मैं कमर झुका के तेरे लिए खड़ा हूं कि कब तू याद करेगी और मैं दौड़ता हुआ तेरे पास आ जाऊं। हर पल तैयार मेरा पिया खड़ा है। क्यों ऐसा ईमान नहीं आता कि इस माया रूपी जंगल में कोई हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि एक पत्ता नहीं हिल सकता मेरे पिया की इच्छा के बिना। एक कोई माया का शेर अपना नख नहीं हिला सकता मेरी ओर आने के लिए, क्योंकि मेरे धनी का हुक्म नहीं है उसको। इतना ईमान दृढ़ कर लीजिए, जो हो रहा है वो तेरी इच्छा से हो रहा है। मूल स्वरूप से प्रेरित होकर मूल स्वरूप प्रेरणा दे रहे हैं यहाँ पे सब कुछ करने के लिए। सुंदर साथ जी, मूल स्वरूप के दिल से सब कुछ आ रहा है, मेरे लिए तो आ रहा है, ब्रह्मांड का मैं नहीं जानती। ये सब सुंदर साथ को अपने अंदर दृढ़ करना होगा, फिर ईमान से ये माया की मुश्किलें तो क्या कोई नहीं डिगा पाएगा, चाहे कैसी भी परिस्थितियां हो। तब ये खेल हमें खेल लगेगा, तब हम इसको खेलेंगे नहीं, तब हम इसको देखने लग जाएंगे। सुंदर साथ जी, पात्र मत बनिए अब, दर्श सुंदर साथ जी इसके दर्शक बन जाइए, दृष्टा बन जाइए। अब अब हम इसको देखने आए हैं, हम खेल नहीं रहे, हमने रमना नहीं है इसमें, हमने खाली देखना है और अपने पिया के लाड को उसकी अनुभूति करनी है। ये पर्पस है इस खेल का। देखिए कितना आनंद ही आनंद का पसारा हमारे दिल में हो जाता है। लक्ष्मण भाई जी ने ही नहीं, हम सब ने अपनी सारी उम्र परिवार में माया में ही बिता दी। जीवन के अंतिम समय में आना पड़ा ना सुंदर साथ जी। ये ये एक नॉर्मल सी कॉमन सी चौपाई नहीं है कि लक्ष्मण भाई पहले नहीं आए, फिर सुख की चाहत में वहीं पे अहमदाबाद में सेटल हो गए। ये एग्जाम्पल को याद रखिएगा।
ये एक कॉमन सी ऐसे ऐसे नहीं है कि यहाँ से यहाँ चले ऐसे हो गया, कोई भी चौपाई एक आम सी बात नहीं है सुंदर साथ जी। खासल खास रूहों के लिए खासल खास लाके रखा है पिया जी ने। जीवन के अंतिम समय में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। उम्र खोई तिन में फिर सुरत करी श्री राज, करनी तो पड़ेगी सुरत श्री राज की तरफ। उन्होंने श्री Rajji के चरणों की तरफ अपने मन को लगाया। अब इसको बहुत ध्यान से एनालाइज कीजिए, ऑब्जर्व कीजिए, इस सिचुएशन को लक्ष्मण भाई के ऊपर ना घटाकर अपने ऊपर ले आइए सुंदर साथ जी। एक एक घटना मेरे लिए लिखी है ना, तो मेरे लिए घटानी पड़ेगी हर सुंदर साथ को अपने अपने ऊपर। आज हम माया में रले भी रहते हैं, कोई ना कोई क्षण तो ऐसा आएगा, जीवन की अंतिम घड़ियों के पास तो हम रोज जाते ही जा रहे हैं ना सुंदर साथ जी। पूरा जीवन खोकर क्या मिलेगा माया में? आप ये सोचिए, मिलेगा छोड़िए, आज तक क्या मिला है, आज तक क्या हमने पा लिया जिससे हम आज बहुत खुश हों। केवल अखंड सुख से खुशी मिल सकती है, अखंड प्रसन्नता, अखंड आनंद, अखंड खुशी मिल सकती है तो केवल मेरे धनी के अखंड सुखों से मिल सकती है। तो अंतिम समय में क्यों वेट करनी है सुंदर साथ जी, और लेट क्यों करना है, और वेट क्यों करनी है, आज से क्यों नहीं? Why not today, why not now, in this moment, इसी क्षण क्यों नहीं सुंदर साथ जी? पिया की ओर मुड़ना शुरू कर दीजिए। अब नहीं गवानी हमने ये, अब ये जीवन नहीं गवाना। सिद्धपुर के बीच में अब सिद्धपुर पहुँच चुके हैं, रहे 22 दिन वहाँ पर सुंदर साथ के साथ 22 दिन तक रहते हैं सिद्धपुर में, सब सुंदर साथ जी के साथ। Prannath जी लगभग 500 सुंदर साथ के साथ पूरा मिलावा सिद्धपुर में रुका है सुंदर साथ जी। कितना सुंदर ये मिलावा है, ऐसे लगता है परम धाम में जब झन झन करती हुई सखियाँ, उनकी पायल की रन झन, जब उनकी कांबी कड़ला, सुंदर साथ जी आवाज आती होगी ना, झांझरी घुंघरी कांबी कड़ला की, मेरे ये सुंदर साथ चलते होंगे श्री जी के साथ, उनके चरणों में से भी पिया के साथ साथ कौन सी कौन सी गुंजायमान, ईमान की गुंजायमान होती होगी। कितना ईमान, श्रद्धा, समर्पण, कौन से आभूषण पहनकर चल रहे हैं। यहाँ पर उन्होंने झांझरी घुंघरी कांबी कड़ला नहीं पहना हुआ, यहाँ पर ईमान, श्रद्धा, समर्पण और प्रेम के आभूषण पहनकर अपने चरणों में चल रहे हैं सुंदर साथ, और कोई उनको ईमान से डिगा नहीं सकता। श्री जी के पीछे पीछे चलते हुए ये काफिला, ये कारवां कितना सुंदर, और श्री जी के मुखार बिंद पे कितनी प्रसन्नता है इन मोमिनों को साथ लेकर चलने में। सुंदर साथ जी सिद्धपुर में 22 दिन तक ठहरे हुए हैं हम, वहां पर ठहरे हैं। क्या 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 गतिविधियां चल रही होंगी, क्या क्या कार्य कर रहे होंगे, कैसे एक दूसरे को भी प्रेम कर रहे होंगे, और श्री जी से मिलने के लिए भी रोज उत्सुकता से पहुंच जाते होंगे उनको मिलने के लिए। उनके लिए ही तो आए हैं, अपना सब कुछ छोड़ के, अपने प्राण प्रियतम के मुखार बिंद के दर्शन करके भी उनको कितनी प्रसन्नता। वो बाईस दिन, बाईस दिन में जब जब श्री जी को देखते होंगे ईमान और दृढ़ हो जाता होगा कि भला भया मोरी मटकी फूटी, मैं छोड़कर आ गई माया को, भला भया हम श्री जी के साथ चले गए। रोज रोज इन बाईस दिनों में ये ख्याल और पक्का और पक्का होता जाता होगा कि अच्छा हुआ धनी जी आपने हमें इन माया के प्रपंचों से छुड़ा लिया, अब हम परम धाम की ओर अग्रसर होने के लिए, पन्ना जी की तरहटी की ओर अग्रसर होने के लिए, महामती के धाम हृदय में समाने के लिए हम तैयार हैं। हम कितने तैयार हैं सुंदर साथ जी? क्या हमने ये आभूषण पहन लिए या झांझरी घुंघरी के नाम ले लेके बस उन्हीं के नग गिनते रह जाएंगे? क्या श्रद्धा के नग गिने सुंदर साथ जी? किन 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 कलर की श्रद्धा हमने पहन ली आज तक? क्या समर्पण के नग गिने हमने? हमने कितना समर्पण किया? कौन कौन सी घटना ऐसी हमारे जीवन में हुई वो एक नग लग गया सुंदर साथ जी। एक एक घटना, एक एक नग लगता जा रहा है। हमारे भी ये आभूषण वहां याद किए जाएंगे। हमारे ये आभूषण हमसे पहले पहुंच रहे हैं परम धाम में, हम तो बाद में पहुंचेंगी, जागेंगी, ये जाग जाएंगे वहां जाके। कितना समर्पण किया, कौन कौन सी घटना में हमने समर्पण किया, लाल रंग का नग लगवाया कि नहीं लगवाया, नीलवी का लगवाया कि नहीं लगवाया। सुंदर साथ जी हमारे कहीं ये आभूषण नगों के बिना ही ना रह जाएं। रहनी में उतारना है। इतना ईमान पक्का कीजिए हर कोई हैरान हो जाए, विस्मित हो जाए कि ये खड़े कैसे रह पाते हैं ऐसी परिस्थितियों में। इतना समर्पण कर दीजिए कि पिया ज्यों जानो कहना नहीं है, आप केवल अंदर चलता रहना चाहिए कि जो तू कर रहा है ना पिया, उससे सुंदर कुछ हो ही नहीं सकता। मुझे अब पता है कि ये घटना मुझे आपकी ओर खींचने आपकी ओर अग्रसर करने के लिए आई है और वो सफल होगी इस बार, क्योंकि मेरी विवेक दृष्टि जाग चुकी है और जागृत बुद्ध धीरे धीरे अंदर प्रवेश करती जा रही है। अब नहीं डिगेंगे, अब बालू की रेत की तरह नहीं रहेंगे, अब बिल्कुल महल खड़े होंगे, ईमान के महल खड़े होंगे। ईमान का रंग महल खड़ा कीजिए सुंदर साथ जी, अंदर कैसे वो रंग महल नहीं दिखेगा हमें। प्रैक्टिकली करना है अब उन सब चीजों को। श्री Prannath जी 22 दिन तक ठहरे रहे, भगवान उपाध्याय ने सेवा करी अति मगन। वहां पर भगवान उपाध्याय उनका नाम है, उन्होंने श्री जी सहित, कितना आसान है ना ये कहना, सब सुंदर साथ की अत्यंत प्रेम भाव से सेवा की, करी अति मगन, कहना बड़ा आसान है। 500 सुंदर साथ की सेवा श्री जी के साथ करना कोई छोटी बात नहीं है। एक दिन हमें करनी पड़े तब सुंदर साथ जी कोई आ, काम करने वाले घर में नहीं मिला करते थे, खुद ही करनी है। आसपास के सुंदर साथ जरूर साथ में आकर सेवा किया करते थे। कोई मशीनें नहीं हुआ करती थी कि मिक्सी में पीस लिया, इधर ये किया और काम हो गया, ऐसा नहीं हुआ करता था। और एक दिन नहीं है कि एक समय का भोजन बनाना हो, 22 दिन रहने की व्यवस्था, विशालता को महसूस कीजिए। जैसे चर्चनी में विशालता देखी थी ना कि ये जो अग्निकोण का चहबच्चा, अग्नि नैऋत्य वायव्य ईशान रंग महल के आसपास चार चहबच्चे, वो जितना दिखाया जाता है चित्र में ऐसे छोटे छोटे से नहीं है। चांदनी चौक इतना विशाल दिखता है, चहबच्चा छोटा सा, दोनों लगभग बराबर हैं सुंदर सा। जितना बड़ा चांदनी चौक उतनी विशालता लिए वो चहबच्चे हैं। विशालता को महसूस करना है। सोचिए 500 सुंदर साथ पिया जी के साथ ठहरा होगा, कैसे व्यवस्था की होगी, कितनी विशाल जगह होगी, कितना कितना भोजन पकता होगा, कितने सुंदर साथ सफाई करते होंगे, कितने सुंदर साथ उनके नहाने धोने की व्यवस्था करते होंगे, कहाँ कहाँ कपड़े धोए जाते होंगे, कहाँ चर्चा का प्रबंध किया जाता होगा, किस किस मंदिर में, किस कमरे में श्री जी बैठे रहते होंगे और सुंदर साथ आ आ के उनसे मिलते होंगे। जब ऐसा नहीं कि दो दो घंटे एक ही सुंदर साथ बैठा रहता होगा, सुंदर साथ जिसको सेवा का कार्य हो बैठते होंगे। फालतू बातें करने, आज के लिए बोल रही हूं मैं, फालतू बातें करने दो दो घंटे पांच पांच घंटे नहीं बैठते होंगे सुंदर साथ जी।
केवल सार्थक स्वामी जी कहते हैं सेवा की बात करनी है, जागनी की बात करनी है, I am always available. फालतू की बात करने के लिए मेरे पास एक मिनट भी नहीं, मेरा समय नष्ट मत कीजिएगा। बिल्कुल साफ जी। तो वहाँ पर भी अपनी बात की बाहर आए ताकि दूसरे सुंदर साथ अंदर जा पाए, उनको भी तो सुख मिले। हम ही क्यों अंदर बैठे रहे, हमें सीखना है सुंदर साथ जी इनकी रहनी से। अब ये बताएँगे हमारे प्यारे सुंदर साथ, बाईस पहले भी आ चुका है, बाईस दूसरी बार आया है। अभी बाईस का अंक पहले भी आया, बाईस दिन ही आए सुंदर साथ जी। अभी दिनों की बात ही कर लेते हैं, बाईस दिन पहले भी आए, बाईस अब भी आए, कौन से पहले आए थे? रूबी जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी। आज जब जो है देवचंद जी तन छोड़ने वाले थे तो श्री मेहराज ठाकुर जी उनके साथ बाईस दिन तक रहे थे, तब बाईस दिन का प्रसंग आया था।
अरे वाह, बिल्कुल सही, अति सुंदर, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
सुंदर साथ जी, बाईस का अंक तभी आया था जब श्री Prannath जी और तब तो कहेंगे मिहिराज ठाकुर जी देवचंद्र जी से मिलने गए थे, तन छोड़ने वाले थे। उन्होंने कहा इंद्रावती से मिले बिना, उनके आए बिना मैं तन नहीं छोड़ सकता, क्योंकि इंद्रावती ठाड़ी होकर रुदन कर रही है, उसके हृदय में शीतलता देनी पड़ेगी, उसके विरहा के इस ताप को कम करना पड़ेगा, वियोग जो सतगुरु से उनका है, तो उसके बाद उसके उनके धाम हृदय में पिया जी की प्रत्यक्ष साक्षात बैठक हो पाएगी। और सुंदर साथ जी तब भी बाईस दिन रहे दोनों, और आज बाईस दिन सिद्धपुर में ठहरे हैं। ध्यान दीजिएगा ये बाईस क्योंकि आगे भी आने वाला है। अब सुंदर साथ जी बताएँगे, ये तो हुई दिनों की बात, अब बाईस का अंक और भी कहीं आ चुका है, विक्रम संवत में आया हो शायद वो बाईस को। कहाँ थे श्री जी जब विक्रम संवत में ये बाईस का दिन आया था? मुकेश भैया प्रणाम जी।
प्रणाम जी। वो तो याद नहीं, पर हाँ बाईस सीढ़ियाँ तो है ही।
जी हाँ जी, बिल्कुल सही, अति सुंदर।
उल्टी दिशा में।
हाँ जी, बहुत सुंदर। चर्चनी में भी बाईस सीढ़ियाँ बहुत सुंदर शोभा लिए हुए, तकरीबन तकरीबन हाफ रंग महल को, उससे भी थोड़ा ज्यादा ही कहेंगे, हाफ को तो घेर कर आई हैं हमारी बाईस सीढ़ियाँ, अति सुंदर। तो चर्चनी का नहीं सुंदर साथ जी, विक्रम संवत का बताइएगा एक बार फिर हैंड रेज कीजिए। बाईस का अंक विक्रम संवत में भी आया, उस समय कौन सा वो अंक था और उस समय श्री जी कहाँ थे? जी हाँ जी अनिल भाई प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम जी सुंदर साथ जी। विक्रम संवत सत्रह सौ बाईस में अ, श्री जी दीप बंदर पहुँचे थे जयराम कंसारा को जगाने के लिए।
जी बिल्कुल सही, अति सुंदर, प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
इसी बहाने सुंदर साथ जी बार बार पीछे जाएँगे ताकि भूल ना जाए। जयराम कंसारा जी के पास 1722 में श्री जी पहुँचे थे, सिद्धपुर के बीच में। अब फिर 22 दिन रह रहे हैं, दीप बंदर में पहुँचे थे 1722 में। अब भगवान उपाध्याय ने अति मगन होकर सेवा की सारे सुंदर साथ के मिलावे की। और भगवान का रेवादास है नाम, इनका पूरा नाम भगवान रेवादास उपाध्याय था। बहुत इंपॉर्टेंट घटना है, बहुत बार इनका दृष्टांत दिया जाता है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। पहुँचा पालनपुर में, ये धन की चाहत में इनके पूरे मनोरथ काम, जो इनका मनोरथ है वो क्या है, धन की चाहत में पालनपुर तक श्री जी के साथ गए, मतलब सिद्धपुर से आगे भी उनके साथ गए होंगे, जहाँ इनकी कौन सी इच्छा को, वो वाली इच्छा को तो पूरा नहीं किया। आया कुछ सुंदर साथ जी, इनकी आध्यात्मिक इच्छा को धामधनी ने पूर्ण किया। हम भी मांगते रहे अपनी रूहों की ये वाली इच्छाओं को, अगर पिया हमें अपने पास, अगर मूल स्वरूप के हृदय में इच्छा आ गई है कि अब मुझे उनके पास जाना है, तो फिर माया की इच्छाएँ पूरी नहीं होंगी सुंदर साथ जी। अगर पूरी होती जा रही हैं तो इसका मतलब अभी समय नहीं आया है। तो आप देख लीजिए अब चूज क्या करना है, क्योंकि अगर पिया को चूज करते हैं ये ब्रह्मांड अपने आप बोनस में ही चलता चला जाता है, हमें चिंता करने की जरूरत ही नहीं होती। यहाँ की चिंता ही करते रह जाते हैं, मांगते ही रह जाते हैं, तो इसका मतलब अभी हमारा धनी के दिल में प्रवेश करने का समय आया नहीं है। धनी के दिल में प्रवेश करना हो या पिया का हमारे दिल में प्रवेश तो है, पर साक्षात उनके दर्शन करना अभी इसका मतलब उनका समय नहीं आया, क्योंकि हमारी इच्छाएँ जो हैं वो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। अगर खत्म हो रही हैं, कम होती होती वैनिश होने तक पहुँचने ही वाली हैं, खत्म होने तक पहुँचने वाली हैं, तो ये बड़ी बधाई की बात है, क्योंकि ये उसके बिना हो ही नहीं सकता। इसका अर्थ है हम दीदार की ओर पल पल बढ़ते जा रहे हैं। इसके बारे में हमने बात करनी है सुंदर साथ जी। धन की चाहत में पालनपुर तक श्री जी के साथ गया, जहाँ इनकी आध्यात्मिक इच्छा को धामधनी ने पूर्ण किया। भगवान रेवादास इनको कहा जाता है, इनका नाम है भगवान रेवादास उपाध्याय। अब पूरा बता रहे हैं हमारे स्वामी जी, सिद्धपुर के पास एक विंध्य सरोवर है जो तीर्थ माना जाता है। उस समय श्री जी उस सरोवर में स्नान करने गए थे। कब मिले हैं ये?
सिद्धपुर में श्री जी ने संभवतः कहीं हवेली लेकर अपना निवास बनाया होगा, क्योंकि 500, अरे वाह सुंदर साथ जी लिख दिया उन्होंने, क्योंकि 500 सुंदर साथ को अपने घर में ठहराने की सामर्थ्य भगवान दास में नहीं थी। सिद्धपुर में श्री जी ने कोई हवेली ली होगी, क्योंकि 500 सुंदर साथ को कहाँ ठहराएँगे, हवेलियाँ बड़ी बड़ी मिलती होंगी जहाँ 500 समा जाए, हॉल जैसा सुंदर साथ जी। श्री जी और भगवान दास की भेंट उस सरोवर पर होती है जो भ-, सिद्धपुर के पास एक सरोवर है, विंध्य सरोवर, जिसको तीर्थ माना जाता है। तो वहाँ पर उनकी भेंट हुई, जहाँ पर उसने कुछ दिन श्रद्धा भाव से सेवा की थी। भगवान दास पैसे के लालच में साथ चल पड़े, वहाँ तो सेवा की उनकी, फिर साथ में चल पड़े। इतना बड़ा इनके साथ समूह चल रहा है, जरूर बहुत सारा धन भी होगा, मिल भी सकता होगा, इच्छाएँ भी पूरी हो सकती होंगी। सुंदर साथ जी, भगवान रेवादास की एग्जाम्पल तो फटाफट हम दे देते हैं कि ऐसे चले होंगे। हम तो नहीं चलते इस लालच में कहीं कि आओ यहाँ पर आज साथ में तो चलना नहीं है, परिवार छोड़ के तो चल नहीं रहे हम, आज पारायण रखवाते हैं सुंदर साथ जी हम, ये इच्छा पूरी हुई तो हम यहाँ पर पारायण रखवाएँगे। हम बड़े अच्छे व्यापारी हैं Rajji, आपको तो इस दुनिया का कुछ पता ही नहीं है, आपके सत्संग बनाते होंगे एक इशारे से करोड़ों ब्रह्मांड, हमको पता है कि इतना सा हम आपको देंगे और आप करोड़ों से नवाज दोगे। कहीं हम ये इच्छा लेकर पारायण तो नहीं रखवाते, पन्ना जी में जा जाके परिक्रमा तो नहीं करते। अगर ये इच्छा उसमें जरूर Rajji याद कर रहे होंगे जी, तो पन्ना जी में या कहीं भी परिक्रमा इसी तरह से तो नहीं करते सुंदर साथ जी कि ये इच्छा पूरी हो गई तो मैं इतने करूँगी, या अब हो चुकी है या अब हो जाए तो मैं इतनी करूँगी। लौकिक मांगे मांग मांग के दुखी नहीं करना सुंदर साथ जी, जो तरहटी में बैठे हैं उनको कितना दर्द होता होगा, कितना दर्द होता होगा जब पन्ना जी में जाके आप कभी उनकी चितवन करके देखिएगा सुंदर साथ जी, कैसा कैसा वो मंदिर है जहाँ आज भी राजे हुए हैं। ऊपर तो हमें दिखाई देते हैं, गुम्मट जी में तो हम दर्शन करते हैं, कभी तरहटी में अपने अंदर, अपने अंदर की तरहटी में, अपने हृदय की तरहटी में पन्ना जी की तरहटी देखने की कोशिश की है सुंदर साथ जी? कैसा नीचे दिखाई देता होगा, कैसे रूहें समाती होंगी उनके हृदय में, जो जो जीव मुक्त होते जा रहे हैं, आत्माओं के साथ लगे हुए जीव, आत्मा तो हृदय में समाती जा रही है, जीव उनके चरणों में जाते जा रहे हैं। कैसा लगता होगा तरहटी में सुंदर साथ जी? कभी चितवन करके देखिएगा, बहुत आनंद आएगा। अखंड अपार आनंद तरहटी में चितवन करने से है, उसकी चितवन करने से। और सोचिए वहां Prannath जी झूले पे विराजमान है और वो तन आज भी हमारे लिए सुरक्षित रखे हैं पिया जी ने, और हम ऊपर गुम्मट जी में बैठकर माथा टेक टेक कर उनसे क्या मांग रहे हैं? मांग तो सामने तो सेवा रखी है, सुन तो वही रहा है, सुन तो तरहटी वाले रहे हैं। सुंदर साथ जी वांगमय कलेवर सुन रहे हैं, नीचे तरहटी में खुद सोच के देखिए सुंदर साथ जी, गरिमा क्या है पन्ना जी की। खुद सुनते हैं, मांग बोलने की जरूरत नहीं पड़ती उसको, दिल में विचार आया, सुन लिया और दिया भी उसी ने है। हम क्या मांग रहे हैं सुंदर साथ जी? मेरे यहाँ ऐसा हो जाए पिया जी, कितना अच्छा हो। मांग दंडवत परिक्रम, दंडवत परिक्रमा कर रहे हैं, दंडवत प्रणाम कर करके क्या मांगा, कितना दर्द हुआ होगा श्री जी को। हम खुद कर कर के आए हैं, कितना दुख दे दे के आए हैं उस स्वरूप को हम, कि आए हाय तू यही मांगती रहेगी क्या, कब आएगी, कब मांगेगी कि अपना प्रेम दिखा, दिखा दो मुझे। वो कहता है प्रेम दिखाऊं तुमको साथ जी। वो बोलते हैं आओ तुमको प्रेम दिखाऊं साथ जी, और हम कहते हैं रहने दो Rajji, माया दिखाओ, वही दो हमको। कैसा किया बीतती होगी सुंदर साथ जी श्री जी पे, और उनके अंदर समाई हुई आत्माएं क्या सोचती होंगी। हमारे सतगुरु हैं उनमें, हमारे भी सतगुरु पहुंच चुके हैं, कैसे उनके दिल पे बीतती होगी। तू आज भी खांगड़ू का खांगड़ू ही रहा जीव, इतना सुन सुन के, इतना सुना सुना के मैंने तन गला दिया अपना, और तू आज भी वैसे का वैसा ही, और इस बार भी तुझे सतगुरु लेने आएगा कि नहीं आएगा। सुंदर साथ जी बहुत दर्द वाली बात है ये, एक एक सांस जाती जा रही है, अब और दुखी नहीं करना है उनको।
Prannath जी को मांगना है तो प्रेम मांगिएगा। पन्ना जी कोई भी मंदिर में जाके हर जगह वो विराजमान है सुंदर साथ जी। देना है तो अहंकार का नारियल फोड़िए, पर लेकर क्या आइए, श्रद्धा दीजिए, पिया ईमान दीजिए, मुझे समर्पण कराइए आप, मुझसे नहीं भी हो रहा तो आप मुझे कराइए। ऐसे वेज ढूंढिए धनी कि मैं सीधा ऐसे ऐसे, एक आपने पजल की हुई है ना, न्यूज़पेपर में करते हैं, यहाँ तक पहुँचना है, बीच में रास्ता इधर इधर चार पाँच रास्ते दिखाए होते, कौन सा रास्ता उस तक पहुंचेगा। सुंदर साथ जी वो रास्ता ब्रह्मवाणी ने क्लियर कर दिया हुआ है कि यही पहुंचेगा, पूरा निशान लगा दिया है। हम फिर भी दूसरा चुनते हैं, माया तक पहुँचते हैं। धनी क्या करें, हम भी लालच में। ये भगवान रेवादास जी का एग्जाम्पल बहुत दिया, सोनिया का नाम इसकी जगह लिखा हो, अपना अपना नाम भर के देखिए कैसी शर्म आएगी। सुंदर साथ जी हमें क्या लगता है पिया नहीं देख रहे, हम उनको धोखा दे सकते हैं, अंदर की एक एक बात पढ़ लेता है वो सुंदर साथ जी, बहुत डीप में बैठे हैं वो। आत्मा का धाम हृदय कहना बहुत आसान होता है, डीपेस्ट जो है ना वहाँ बैठे हैं वो। तो इसलिए कोशिश ना कीजिए उनको धोखा देने की भी। हमारा नाम इन सुंदर साथ में भर के देखिएगा, उंगली उठनी बंद हो जाएगी आज के बाद, उंगली कभी किसी पे भी नहीं उठ पाएगी उसके बाद, इतना शर्मिंदा हो जाएँगे। आज से कभी कुछ नहीं मांगना धनी जी से, ये लौकिक इच्छा पूरी कर दो, ये कर दो, क्या उसको पता नहीं है? सब हो जाता है सुंदर साथ जी, केवल पिया से पिया को मांग लीजिए, देखना उनको कितना आनंद आ जाएगा। कहते हैं कैसे पहचानना है धनी जी को, मृग ढूंढता रहता है कस्तूरी को, हमारे अंदर विराजमान वो तरहटी के Prannath जी क्या हमारे अंदर नहीं है सुंदर साथ जी? सबके अंदर पिया विराजमान है खुद। कबीर जी कहते हैं बहुत सुंदर, तेरा साईं तुझ में जो जो पहुपन में बास। पहुपन मतलब पुष्प, जैसे पुष्पों में फूलों में सुगंधी बास होती है ना, ऐसे तेरा साईं तुझ में बसा हुआ है। फूल तुझे पता ही नहीं, तू सुगंधी कहाँ ढूंढता फिर रहा है। कस्तूरी का हिरा ज्यों फिर फिर ढूंढत घास। कहते हैं जैसे हिरन कस्तूरी ढूंढता है ना जंगल में, घास घास नीचे नीचे, ऐसे घास को अपने पैरों से वो कर करके ढूंढता है इधर उधर कि पता नहीं कस्तूरी यहाँ गिरी हुई है, पता नहीं यहाँ से सुगंधी आ रही है, जबकि उसके अंदर से आ रही होती है। हमारी सुगंधी भी हमारे हृदय से ही आ रही है। ये सारी जो ब्रह्मवाणी की भी सुगंधी मिल रही है ना सुंदर साथ जी, वो अंदर बैठे पिया ही उपजा रहे हैं हर एक के हृदय में, और वही करवा रहे हैं, वही बिठा रहे हैं। इसलिए अब देर नहीं करनी है उनकी तरफ जाने को। ए तीरथ गुरु होए मिलिया, कछु ना हुई खबर, एक मोहर दे विदा कियो, फिर लालच करी ऊपर। ये एक पंडे के रूप में श्री जी सहित सब सुंदर साथ से मिले। धन की कामना से इन्होंने अत्यधिक प्रसन्नता पूर्वक श्री जी की सेवा की, लेकिन श्री जी के आंतरिक स्वरूप को नहीं पहचान सका। चलते समय श्री जी को तो पता ही है इसको क्या चाहिए था, क्या पा सकते थे और क्या पाया। हमारी हालत है ये, ये उनका नाम लिखा है सुंदर साथ जी, एग्जाम्पल दिया हुआ है बस। ये हमारी हालत है, हम आज पहचान नहीं पा रहे कि उससे मांगना क्या है। अपने सतगुरु से मांग बोलना नहीं पड़ता सुंदर साथ जी, अंदर से मांग कौन सी करनी है, मोहरे ही मांगनी है, यहाँ की सुख सुविधाएं, पोते पोतियां, जॉब्स, ये सब ही मांगना है। कहते दे दी एक मोहर, ले लो, कहाँ तू अखंड का खजाना पा सकता था, तुम इसी में ही खुश रहो। किंतु अभी कहते और अधिक लालच है उनको, एक मोहर पा, हमें भी ऐसा ही होता है, एक सुख मिल गया थोड़ी देर के लिए ठीक है, अब और चाहिए। पहले तो ये बना रही है, जाए ना, जो मिल गया वो जाए ना, उसको बनाए रखने के लिए मेहनत हो रही है। जो सुविधाएं मिल गई हैं अब कहीं चली ना जाए, उनको बनाए रखने के लिए पूरा जीवन जा रहा है। फिर और भी चाहिए सुंदर साथ जी। कभी सेवा के लिए ऐसा सोचा है हमने, इतनी मिल गई है और मिल जाए, और प्रेम के लिए सोचा है, ईमान के लिए सोचा है, ईमान की एक मोहर पिया ने दे दी, पिया और पक्का कर दो मेरा, और पक्का। समर्पण की एक मोहर मिली, एक नग लगा और नग लग जाए पिया, इस समर्पण की झांझरी, समर्पण की घुंघरी हो तो कैसी झंकार उसकी होती, पूरा ब्रह्मांड सुनता है सुंदर साथ जी। ईमान से झंकृत कर दीजिए पूरे ब्रह्मांड को। उन्हें और अधिक लालच आ गया, मोहरों की चाहत में पालनपुर तक साथ साथ सिद्धपुर से इसीलिए साथ चले कि एक मोहर नहीं और चाहिए, तब कोई ना कोई सुंदर साथ तो प्रबोध करेगा। तब गोवर्धन ने, ने कहा, करो इन स्वरूप की पहचान, मांगो अलौकिक इनसे, तुमको दे ईमान, तुमको दे ईमान। क्या कह रहे हैं सुंदर साथ जी? अलौकिक मांग लो, ईमान मिल जाए तुम्हें। ये ईमान भी बड़ा अलौकिक होता है सुंदर साथ जी। ये आभूषण यहाँ पहनने शुरू करने हैं, अब बातें नहीं करनी सुंदर साथ जी, साथ साथ उतारते जाइए। प्रैक्टिस को रहनी बोलते हैं सुंदर साथ जी। प्रैक्टिस करते करते पक जाती है तो रहनी बन जाती है, शुरू करते हैं तो करनी होती है, प्रैक्टिस करते करते फिर करनी नहीं पड़ती, वो अंदर ही आ जाती है ना, उसके बाद वो रहनी बन जाती है बस। तो ये ईमान की अलौकिकता पहन लीजिए, समर्पण की अलौकिकता पहन लीजिए। कहते हैं ये गिनो अब तुम बैठ के कि कितनी घटनाओं में तुमने ये किया और कितने में फेल हो गए सुंदर साथ जी। तब उसकी नादानी पर तरस खाकर गोवर्धन भट्ट ने कहा, भगवान दास धन तो तुम्हें कहीं भी मिल सकता है, जाओ किसी और दर से ले आना, इनसे वो मांग लो जो तुमको मांगना चाहिए, पहचान करो इनकी। सुंदर साथ जी धन कोई दे भी नहीं सकता, जितना मिलना है उतना ही मिलना है, क्यों मांग मांग के शर्मिंदा हो रहे हैं? किसी भी प्रकार की कोई सुविधा जो होनी है वही होनी है, अनहोनी नहीं हो सकती। कोई ना एक्स्ट्रा दे सकता है, ना आपसे कोई जितना लिखा उससे छीन सकता है। तो क्यों शर्मिंदा होना है मांग मांग के? कहीं भी मिल जाता है। वास्तविक स्वरूप की पहचान करो, आध्यात्मिक संपदा आज से हम प्रण करें सुंदर साथ जी, कभी मांगने के लिए मुख हिले होंठ हिले तो वो आध्यात्मिक संपदा के लिए ही होंठ हिले। आज के बाद ना दिल में आए, ना कंठ पे, ना मुख पे, लौकिक मांगे मोमिनों के मुख पर शोभा नहीं देती सुंदर साथ जी। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी। कोई भी त्रुटि हो सुंदर साथ जी, कोई भी क्या, मुझसे तो बहुत सारी होती रहती हैं, उन सब के लिए मेरा सुंदर साथ इतना प्यारा है कि वो उन त्रुटियों को देखता भी नहीं है, पहले ही क्षमा कर देता है, पहले ही प्रेम भर के बैठा होता है। आप सबके चरणों में कोटान कोट प्रणाम। ये 157 days were not possible without you. यदि आप में पेशेंस ना हो, मुझे तो बस आनंद आ रहा है, क्योंकि मंथन का आनंद, मंथन का मजा जो सुंदर साथ के साथ है, वो मुझे ऐसा लगता है अकेले में नहीं है। प्रणाम जी।